Everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंटरव्यू रिलेटेड क्वेश्चन, राइट। देखो मैंने क्वेश्चन लिखा है, write a program to convert float to string in Java. ये String क्लास का क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। चलिए बात करते हैं। देखो यहाँ पे float वैल्यू को String में कन्वर्ट करना है। जैसे Example हम लोग समझते हैं, float f इक्वल टू मैंने दे दिया टेन पॉइंट फाइव एफ, ये float वैल्यू है, इसी को बेसिकली String में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना। तो वेरी सिंपल है। चलिए हम फाइल क्रिएट प्रैक्टिकल देखते हैं। मैंने फाइल क्रिएट कर लिया है S T R sixteen dot Java और मैंने यहाँ पे क्लास का नेम दे दिया my string and then main method. अब यहाँ पे मैं float टाइप की वैल्यू ले लेता हूँ, f equal to ten point five F, ठीक है, float है, इसको कन्वर्ट करना है String में। तो मैंने String का वेरिएबल क्रिएट कर लिया एस टी आर, देन यहाँ पे लिखना है string dot value of function and then f pass कर दो। ये क्या करेगा भाई, ये प्रिमिटिव डेटा टाइप से float, इसको String में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। एंड देन मैं इसको प्रिंट करा देता हूँ यहाँ पे system dot out dot print L N S T R, ये आपका आ जाएगा टेन पॉइंट फाइव। चलिए एक बार कंपाइल करके देखते हैं। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लिया और मेरा फोल्डर है डेस्कटॉप पे, तो सी डी डेस्कटॉप पे जाऊंगा पहले, देन सी डी Java नाम का फोल्डर है, Java C S T R sixteen dot Java compile करो, कंपाइल्स फाइन। क्लास का नेम है my string, my string, compiles देखो फाइन एंड रन भी हो गया आपका टेन पॉइंट फाइव आ रहा है। अब इसका क्लास पता करना है कि ये आपका String में कन्वर्ट हुआ है कि नहीं, आप फाइंड आउट कर सकते हो। यहाँ पे लिखो S T R dot get class name, get class name, ठीक है, ठीक है, गेट क्लास नेम आप यहाँ पे यूज कर लो मेथड, तो ये आपका रिटर्न कर देगा क्लास का नेम। चलिए देखिए प्रिंट भी हो रहा है और बता भी रहा है ये Java dot lang dot string में कन्वर्ट हो गया है। क्लियर है पॉइंट? तो ये है आपका, ये फर्स्ट एक, एक और तरीका है वो भी बता देता हूँ, ठीक है। Float टाइप की वैल्यू को आप String में कन्वर्ट कर सकते हो। तो एक और है, यहाँ पे आप क्या करो, यहाँ पे आप float F capital enter float capital dot यहाँ पे यूज करो टू String, ये भी क्या करेगा, इसको कन्वर्ट कर देगा float में, ठीक है। तो आप रिजल्ट सेम आएगा। देखो एक बार प्रिंट कर लो, कंपाइल करो, कंपाइल्स फाइन, ये देखो आउटपुट देखो सेम आ रहा है। क्लियर है? तो ये भी आप यूज कर सकते हो float dot to string method, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट?
तो ये भी आपको क्या करेगा, float में कन्वर्ट कर देगा। ये है एग्जाम्पल टू, ये भी पूछा गया है, इजी है, ठीक है। इसको आप लोग क्या करो, नोट, नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, ठीक है। प्रैक्टिकल करोगे तो क्लियर रहेगा, ठीक है। डन। लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.